क्या है सही मुस्लिम कौन से नंबर बता रहे हो?
1745A। तो क्या हो गया?
जी बताओ वन सेवन फोर फाइव क्या लिखा है?
1745A।
ये इतना सन्नाटा क्यों है भाई?
ये हदीस में तो हदीस में ए बी तो नहीं आता। वन सेवन फोर फाइव
अच्छा एक काम करो, आ, एक मिनट रुको, मैं आपको दूसरा हवाला देता हूँ। 4548 सर्च करो,
फोर
सही मुस्लिम 48।
फोर फाइव
हाँ, 4548।
फोर फाइव फोर एट।
हाँ, ये लो, मैं उर्दू वाला आपके सामने लेके आ जाता हूँ।
जी।
ये लीजिए, आपके सामने हदीस है।
हाँ, क्या है?
हजरत साब बिन जस्सामा से रिवायत है कि फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शबखून में मुशरिकों के बच्चों के बारे में पूछा गया कि इनका क्या हुक्म है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो भी इन्हीं में से हैं।
आप बुखारी शरीफ की फोर फाइव फोर एट की बात कर रहे हैं?
सही मुस्लिम की 4548 भाई।
अरे भाई तो आपने पहले सही मुस्लिम बताया ही नहीं। ठीक है, सही मुस्लिम की मैं देख रहा हूँ।
और
सही मुस्लिम की
सर सही मुस्लिम ही बोला है मैंने।
हाँ हाँ हाँ, फोर फाइव फोर एट।
हाँ, ये लो स्क्रीन पे पूरा लेके आ गया मैं।
तो सही मुस्लिम की हाँ, फोर फाइव फोर एट।
अरे यार ये इसका साबुन बहुत स्लो है भाई।
सही,
4548।
वही तो कह रहा हूँ भाई कि फोर फाइव और फोर एट ये सही मुस्लिम की आप कह रहे हैं?
हाँ, सही मुस्लिम की 4548 4548।
जी जी, इसमें क्या है हदीस में?
हदीस में है, साब बिन जस्सामा से रिवायत है कि फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शब खून में मुशरिकों के बच्चों के बारे में पूछा गया कि इनका क्या हुक्म है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो भी इन्हीं में से है।
नहीं नहीं मेरे पास जो है देखिए मैंने भी निकाला है मेरे पास जो है वो इस्लाम वन करके है उसमें सही मुस्लिम फोर फाइव फोर एट में है दुश्मन से मुलाकात जंग के वक्त नुसरत की दुआ करने के इस्तेहबाब के बयान में ठीक है।
हम्म। अब तुम्हारे उसमें नहीं है तो मैं क्या करूं?
तो इसका मतलब है कि तुम कहीं गलत ला रहे हो सही मुस्लिम की आयत नंबर वो, वो हदीस नंबर फोर फाइव फोर एट हद्दसना अबू बकर इब्न अबी शैबा हद्दसना मोहम्मद बिन बशर व, व अबू उसामा काला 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 तस्निया वाला काला है काफ लाम के बाद अलिफ।
आप किस में देख रहे हैं? अच्छा। अरे चिचा, आप किस में देख रहे हैं?
दोनों ने कहा हद्दसना उबैदुल्लाह बिन उमर। मैं अपने अप, अप, अपना वो खोल रखा है मैंने जो हदीस है सही मुस्लिम
अपना खोल रखा है, कौन सा खोल रखा है?
सही मुस्लिम सही मुस्लिम।
नहीं नहीं, कौन सा एप्लीकेशन खोल रखा है?
इस्लाम वन।
इस्लाम वन खोल रखा है आपने। ओके, मैं अभी आपको बताता हूँ इस्लाम वन में आपके लिए मैं भी खोल दूंगा इस्लाम वन, टेंशन ना ले।
जी जी। जी जी इस्लाम वन खोलिए बताइए।
इस्लाम वन या इस्लाम 360?
नहीं नहीं इस्लाम सीरीज ठीक ठीक नहीं है इस्लाम वन है।
इस्लाम वन है, ठीक है। सिर्फ एक मिनट दीजिएगा, मैं फटाफट।
और इसका आई, आई, आइकॉन इस्लाम ही उर्दू में इस्लाम लिखा हुआ है उसका आइकॉन।
अरे मुझे पता है हजरत, मैं ओपन कर रहा हूं आपको इस्लाम वन से दिखाता हूं, टेंशन ना ले, टेंशन लेने का काम ही नहीं करने का।
बिल्कुल नहीं करने का भाभी, ये बांधा नहीं।
हम्म, ये लो, इस्लाम वन आपके लिए खोलता हूं।
हम्म।
खुल जा बेटा, खुल जा, खुल जा सिम सिम, खुल जा सिम सिम, खुल जा सिम सिम। चिचा को जो है वो इस्लाम वन में ये हदीस नजर नहीं आई है, हम उनको दिखा देंगे।
जी जी सही मुस्लिम निकालो। और ये आ, आ, हदीस नंबर फोर फाइव फोर एट पैंतालीस अड़तालीस।
अच्छा, फोर फाइव फोर नाइन सर्च करो तुम्हारे उसमें।
ठीक है फोर फाइव फोर नाइन में देख लेता हूँ।
खोल भी रहा हूं, इस्लाम वन खुल गया है, सर्च कर लेता हूं हदीस इंग्लिश नाइट रेड।
जी ठीक है, हाँ जो तुम बता रहे हो। साहिल।
हाँ।
साहिल देखो इसकी हेडिंग इसकी हेडिंग लगाई गई है सब खून में बिला इरादा बिला इरादा लफ्ज़ सुनना बिला इरादा औरतों और बच्चों को मारे जाने के जवाज़ के बयान में।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
इसमें कहीं ये लिखा नहीं है कि रसूलुल्लाह ने बच्चों को मारने का हुक्म दे रखा है।
मिल गई हदीस मिल गई? अच्छा, मुझे पता था आप यही आर्गुमेंट लेके आएँगे, हालाँकि वो जो है वो अ, हेडिंग जो है वो मुहद्दिस ने बाँधी है, ठीक है? लेकिन मुझे एक बात बताओ, आपके सामने एक चीज़ की कंप्लेंट आई ठीक है?
हम्म। हम्म।
कि भाई हमारे इस अमल से ऐसे-ऐसे हो रहा है। ठीक है?
हम्म।
और उसमें बच्चे मारे गए, बच्चे मारे जा रहे हैं।
हम्म।
क्या आपको अफ़सोस होगा या नहीं होगा?
बात सुनो, सब खून है। तुम कहीं अपने बॉम्बे के होटल में बैठे हुए मिनरवा होटल में सिनेमा देख रहे हो और तुम्हें जाके कोई कत्ल कर देगा?
पहले सर सर पहले सर
सब खून सब खून जंग की हालत है।
सर सर। गालिब साहब, पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
जंग की हालत। हाँ जी बताओ।
मेरे मेरे सवाल का पहले जवाब दीजिए ना। मुझे ये बात बताइए कि आपका दुश्मन है ठीक है?
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने उससे लड़ाई की और गए आप उसको मारने के लिए, ठीक है?
हम्म। हम्म। हम्म।
रात में हमला किया उसके ऊपर।
जी रात में हमला होता है सब खून का ठीक।
उसके बच्चे भी हाँ जी?
जी जी। हम्म।
हाँ। आपने गलती से उसके बच्चे भी मार दिए।
जी गलती से, बिल्कुल गलती से।
हाँ।
हाँ।
गलती से उसके बच्चे भी मार मारे गए 2-3।
हम्म।
आपको अफ़सोस होगा कि नहीं होगा?
भाई एक बात बताइए, ये तो जंग की हालत में अगर
सर सवाल का जवाब दो ना, अफ़सोस अफ़सोस होगा कि नहीं होगा ये जवाब दीजिए।
देखो ऐसा है जनाब आली, आप इसको अपने इस पॉइंट से मत सोचिए कि आप दिल्ली में बैठे हो और बॉम्बे में बैठे हो और बच्चों हो गया।
सर, आपको अफ़सोस होगा कि नहीं होगा?
पहले आप जंग की कैफियत को जंग की जंग की क्या वो छोड़ देंगे? कुफ्फार छोड़ देंगे मुसलमानों पे अगर सब खून का मौका मिला तो?
अरे मैं बच्चों का पूछ रहा हूँ, बच्चों का बच्चों का, बच्चे अगर मर गए आपके हाथ से
नहीं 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 भाई भाई देखिए जंग के वसूल अलग होते हैं जनाब आली, जंग के वसूल अलग होते हैं।
तो मतलब आपको अफ़सोस नहीं होगा।
आप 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 पहले बात तो यह है कि आप इस पस मंज़र को आप समझिए, सब खून मारना है, सब खून कहाँ मारा जाता है, कब मारा जाता है, कैसे मारा जाता है, क्यों मारा जाता है, इस नफ्स, नफ्सियात को आप समझिए।
अरे कोई भी पश गालिब साहब गालिब साहब गालिब साहब गालिब साहब गालिब साहब, पहली बात तो यहाँ जंग नहीं चल रही थी, रात में अटैक किया गया है।
जी जी। अरे भाई तो क्यों अटैक किया, खून क्यों मारे गए?
शबखून मारना मतलब सुनो, अरे पहले पूरा सुन लो और उस हिसाब से जवाब दो। पहली बात तो ये जंग नहीं हो रही थी, सेट जंग कि दोनों रात में आए और जंग हुई।
नहीं, कहाँ जंग नहीं हो रही थी?
आपके यार गालिब रुक जा।
जो ये हदी, हदी, हदीस का मफहूम क्या है? कहाँ जंग नहीं हो रही थी?
क्या है ये देख ये देखो।
कहाँ जंग नहीं हो रही? इसमें तो सिंपली एक बात कही गई है कि जंग के टाइम पे, तब आप कह रहे हैं कि जंग नहीं हो रही थी।
हदीस में क्या है ये देखो। हदीस में है कि रिवायत फरमाते हैं कि शब-खून में
ये ये किस जंग की बात कर रहे हैं कि जंग नहीं हो रही थी? हुँ?
क्या?
कहाँ जंग नहीं हो रही थी और मार दिया बच्चे?
अरे भाई night raid night night raid किसको कहते हैं?
हाँ जी जी, नाइट्रेट कहते हैं
किसको?
जो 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 रात में दुश्मन को, हाँ जी जी, रात में दुश्मन को बेखबरी में हमला कर देना।
रेड किसको कहते हैं? Thank you so very much.
उनकी
मतलब सुनो, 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 थैंक यू.
जी।
मतलब आपके भोले-भाले प्यारे सहाबा जो है, वो रात में बेखबरी में जाके अटैक कर रहे थे, इतना मान लिया आपने?
अच्छा एक बात बताइए, ये जो मुशरिकीन है, जो ये कुफ़ार, अरे बात सुनो यार, मुशरिकीन कुफ़ार वो आपको दो सब खून मारते हैं आपको दुआ देने के लिए?
नहीं, 1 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 नहीं, नहीं, 1 1 उन्होंने किया शब-खून?
अरे जब जंग की हालत चलती है तो, तो एक बात बताओ, तुम हिस्ट्री पढ़ो, उन्होंने सब खून नहीं मारे हैं?
कहाँ किया? क नहीं, नहीं हिस्ट्री नहीं हिस्ट्री नहीं।
उन्होंने नहीं खून, अरे
रसूलुल्लाह के ऊपर शब-खून किसने किया बताओ ज़रा?
नहीं तो इन्होंने कहा ये ये तो सिर्फ एक वसूल बताया जा रहा है, कहाँ उन्होंने सब खून मारा है? आप बताओ, ये जो हदीस ये ये हदीस जो है, ये हदीस जो है वो कहाँ सब खून मारा है?
वसूल नहीं, वो तो मर रहे थे, मारा उन्होंने।
तुम पहले मुझे इसका पस मंजर बताओ। इसमें तो सिर्फ एक वसूल बताया जा इस एक वसूल बताया जा रहा है कि अगर
क्या पस मंज़र? उसूल नहीं बताया गया है, मारा है उन्होंने। ये देखो ये देखो ये देखो, रुको, रुको।
कहाँ सब खून मारा?
4550 चेक करो, 4550 चेक करो, 4550 चेक करो।
हाँ? फोर फाइव फाइव जीरो ठीक है, इसी इसी मुस्लिम की फोर फाइव फाइव जीरो मुस्लिम की।
उसके बाद वाली हदीस चेक करो। हाँ, सही मुस्लिम की, ये देखो। हाँ।
हम्म।
ये देखो, ये लिख रहे हैं कि हज़रत साहब बिन जस्सामा से रिवायत है कि फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, हमारे शब खून मारने में मुशरिकों के बच्चे भी मारे जाते हैं। मार रहे थे वो लोग और बच्चे मर रहे थे।
हम्म। जी जी, ये जो मुस्लिम है जो तुमने निकाला है इस्लाम वन में फोर फाइव फाइव वन ये है, five four five five zero नहीं है।
4550 4550 चेक करो, मर रहे थे बच्चे लोग को ये मार रहे थे।
अरे भाई तो जो जो बात कही गई है पहले वाले में वही बात तो इसमें भी है कि सब खून में बिला इरादा औरतों बच्चों के मारे जाने के जवाब में वही बात तो है जो पहले मैं कह रहा हूँ।
ये हाँ, तो इधर क्या लिखा हुआ है? हमारे शब-खून मारने में अरे भाई सुन लो पहले, हमारे शब-खून मारने में मुशरिकों के बच्चे भी मारे जाते हैं।
ले, लेकिन हम्म। हम्म।
तो मर रहे थे बच्चे लोग। मुझे ये बताइए आप, एक तो देखो 2 पॉइंट मैंने अभी आपके लिए अ, हथियार निकाल देता हूँ मेरा, 1 मिनट रुकिए, ताकि आपसे जो है ना तलीके सलीके से बात हो। 1 मिनट रुकिए।
बिल्कुल सलीके से बात करो।
1 मिनट, नाइट रेड या शब खून मारना, आपने खुद कहा अभी कि दुश्मन अनजान है और दुश्मन या आप समझिए कि जहाँ पे आप हमला कर रहे हैं, जहाँ पे आप हमला करने वाले हैं वो बिल्कुल अनजान है, सही?
हम्म।
आप पर अटैक होने वाला है, ठीक है, सही?
हम्म हम्म।
यस। अब आप वहां पे अटैक कर रहे हो, वहां औरतें और बच्चे भी मारे गए, ठीक है?
हम्म। हम्म।
यस और नो?
चलो ठीक है, मैं बात तो कर रहा हूँ, आप पहले तुम अपनी बात कर लो, फिर मेरी बात शुरू होगी ना।
यस। हाँ, मुझे बताओ, बच्चे के मरने पर आपको अफसोस होगा या नहीं होगा?
तुम मुझे साहिल ये बताओ कि मैदान जंग में बच्चों को क्यों लाया उन कमीनों ने?
अरे मैदान जंग नहीं है रे भाई, नाइट अटैक किया है।
नहीं नहीं, क्यों ला...
अरे नाइट नाइट रेड है, जंग नहीं है भाई, डकैती है।
अरे अरे तु, तुमको एक बात बता, अरे भाई तुम ये बताओ कि ये नाइट राइड कहाँ होता है? कहाँ होता है ये? घर में होता है? ये घर में होता है या मैदान
ये नाइट राइड जो है,
डकैती में होता है भाई।
जंग में होता है?
अरे बताता हूँ बताता हूँ नाइट,
डकैती में होता है।
ये मैदान जंग में होता है।
एक मिनट एक मिनट अमित, एक मिनट एक मिनट ए, एक मिनट अमित एक मिनट। नाइट राइड जो है, अरे रुको, अरे गालिब रुक जा भाई,
एक एक बताइए, पुल, पुलवामा पुलवा सुनो, पुल, पुलवामा का पुलवामा का जो बदला लिया मोदी जी ने, आपने पाकिस्तान पे अटैक किया, बता।
अरे रुक रे, रुक जा अभी थोड़ा सुन। एक सवाल किया आपने, नाइट राइड कहाँ पे होता है? नाइट राइड आपका, आप एक काम करना, कोई हाईवे पे चले जाना, ठीक है? अक्सर नाइट राइड उधर पे होता है। हाईवे पे आप जाना, थोड़ा मेकअप वेकअप लगाना।
नहीं नहीं, मोदी जी ने पाकिस्तान पे अटैक।
अरे एक सवाल किया तो उसका जवाब तो ले ले भाई। आपने कोई हाईवे पे जाना है या कुछ सिलेक्टेड जगह होती है, वहां पे आपने अच्छे से मेकअप करना है और वहां पे रास्ते में आपको खड़े होना है, वहां पे आपका नाइट राइड हो जाएगा, अच्छे से राइडिंग की जाएगी आपके ऊपर, ठीक है? अभी आगे जो असल मुद्दा है उस पे आते हैं। हाँ, मुझे ये बताओ, पुलवामा की बात ये सब हम करेंगे, तुम्हारा सब एग्जाम्पल लूंगा मैं, ठीक है? मुझे सिर्फ इतना बताओ कि बच्चे के मरने पे आपको अफसोस होगा या नहीं होगा?
भाई साहिल बड़ी बेईमानी है, तुम मुझे निकाल के बात करते हो, ये बहुत बेईमान आदमी तुम हो।
कहाँ ले लिया ना?
तुम लोग झूठे हो और बेईमान भी हो।
अच्छा मेरे
पहले तो मैं झूठा समझता था, लेकिन अब समझता हूँ बेईमान भी हो।
क्या झूठ बोला?
पहले निकाल लेते हो, फिर बात करते हो, म्यूट कर देते हो, फिर बात करते हो।
क्या झूठ बोला? अरे विक्टिम कार्ड मत खेल भाई, क्या झूठ बोला ये बताओ।
झूठ ये बोला है तुमने कि मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि मैदान जंग में बच्चों को क्यों लेके आए काफिर?
मैदान जंग है ही नहीं इधर।
सब उन सब उन मारने का क्या वक्त होता है?
अबे क्या होता है?
पुलवामा के अटैक के बाद मोदी जी ने पाकिस्तान पे हमला किया है।
अबे अरे दिमागी अपंग, अभी तूने खुद यहाँ पे इसी वजह से मैं ये नोटपैड जो है हथियार रखता हूँ। अभी इसने खुद कहा था थोड़े देर पहले शब खून मारना नाइट रेड ये होता है जहाँ पे आप हमला करने वाले हैं, वो बिल्कुल अनजान है, मतलब जहाँ पे आप हमला करने वाले हो, वो बिल्कुल अनजान है, उसको तो पता ही नहीं है कि आप हमला करने वाले हो, तो ये जंग कैसे हो गई? पहले इसका जवाब दो। ये जंग कैसे हुई?
पाकिस्तान पे मोदी जी ने जो हमला किया था वो किस उस वो किस कैटेगरी में है?
वो हम डिस्कस करेंगे, बिल्कुल डिस्कस करेंगे।
नहीं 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 इसी में इसी में डिस्कस करो ना वो किस कैटेगरी में आता है?
नहीं, पहले अरे भाई सुन।
पाकिस्तान पे जो मोदी ने हमला किया था हिंदुस्तान ने हमला किया था वो किस कैटेगरी में आता है?
उसमें बच्चे मरे थे क्या?
बता के किया था हमला।
उसपे उस 1 मिनट 1 मिनट, उसपे बच्चे मरे थे?
अब बच्चे तो अगर क्यों नहीं मरते हैं? मरते जब जंग होती है तो बच्चे तो मरते ही हैं।
नहीं, रिपोर्ट बताओ बच्चे मरे थे।
अरे तो मैं कह रहा हूँ कि अगर बच्चे वहाँ रहे होंगे तो मरे होंगे।
रिपोर्ट रिपोर्ट बता बच्चे मरे थे।
को, को, कोई कोई डाटा तुम्हारे पास है कि कितने मरे कितने नहीं मरे?
अगर बच्चे मरे हैं सुन सुन गालिब।
तुम्हारे पास डाटा है बच्चे भी रहे होंगे मरे होंगे?
कहाँ है बता ना डाटा, डाटा बता कहाँ है?
क्यों डाटा बता कि मैदान जंग में बच्चों को क्यों लाए? जो जंग हुई आज जब मैदान जंग में जब मैदान जंग में बच्चे आएंगे सब खून क्या क्या वो मुसलमानों के ऊपर अटैक करेंगे तो वो छोड़ देंगे?
अबे इधर लेके कौन आया? ये नाइट रेड है, झूठे इंसान। इधर मैं 1 मिनट गालिब गालिब। गालिब गालिब गालिब।
वहां मुसलमान के बच्चे अगर जंग में होंगे ये तो जंग का वसूल है।
जंग साबित कर इधर, गालिब जंग साबित कर, गालिब जंग साबित कर, झूठे, जंग साबित कर।
ये तो तू तू, तू अबे झूठा तू ये साबित कर कि ये किस जंग की बात हो रही है?
झूठा तू है।
कौन सी जंग है जो ये हदीस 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 में जो ये बात कही गई है किस जंग की बात?
जंग किधर है इधर साबित कर। इधर नाइट रेड है। अबे झूठे। इधर जंग किधर है? तूने खुद अभी कहा नाइट रेड कहते हैं कि आप रात में हमला कर रहे हो, उसको पता भी नहीं है। वो बच्चों को तो पता भी नहीं है, वो थोड़ी ना लड़ने के लिए आया है। तुम नाइट रेड मार रहे हो किसी के वहां पे जाके। उसको तो मालूम ही नहीं है, वो बेखबर है, तूने खुद बोला भी। झूठे इंसान, तुम्हारी पूरी कौम ही इस तरीके की झूठी है क्या? झूठों के सरदार, इधर जंग साबित करके वो लड़ने आए थे। यहाँ पे तूने खुद कहा है कि शब खून मारना ये सामने वाले को पता भी नहीं होता है, वो अपने घर में सो रहे होंगे, खाना खा रहे होंगे वो बेचारे। साबित कर ये जंग है।
भाई पहले बात तो तुम बेईमानी कर रहे हो मुझको निकाल क्यों देते हो और निकाल के आप- अपनी बकवास करते हो।
तो झूठ नहीं, जंग साबित कर इधर जंग साबित कर के वो वो लड़ने के लिए आए थे। जब ये जब ये मारे जा रहे थे तब लड़ने के लिए आए थे।
अबे अबे पहले तू सब खून की डिफिनेशन सब खून की डिफिनेशन पहले तू समझ ले। सब खून हमेशा मैदान जंग में जो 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 फौजी होते हैं उनके ऊपर अटैक किया जाता है, तुम्हारे घर में नहीं अटैक किया जाता।
किधर है बता, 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 बता,
सब खून ये है, सब खून ये है।
तू बता कि ये किस जंग की बात हो रही है?
अभी तूने खुद यहाँ पे अग्री किया मेरे साथ कि शबखून या नाइट रेड उसको बोलते हैं जिसको जहाँ पे आप अटैक करने वाले हो उसको मालूम भी नहीं है, वो बिल्कुल अनजान है। देखो ये सामने तुम्हारे लिखा हुआ है।
जी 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 जी, सुनो सुनो, अगर सब खून को मैदान जंग में उनकी ला, ला इल्मी में, उनके इग्नोरेंट में ही सब खून मारा जाता है, लेकिन शर्त यह है वो जंग की हालत हो और जंग के मैदान में किसी के घर में।
अच्छा मेरे को एक बात बता। अच्छा गालिब एक बात बता, एक बात बता गालिब, गालिब एक बात बता, गालिब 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 एक बात बता, गालिब एक बात बता, चुप चुप हो जा।
जी जी, अब तू तू प, प, पहले तू ना, पहले इसकी डिफिनेशन सब खून की पहले इसका
एक बात बता कि वो लोग अनजान थे, वो बच्चे भी अनजान थे। उसके मरने पे तुमको अफ़सोस होगा या नहीं होगा, सिर्फ़ इतना बता दे।
पहले तू ये बता कि ये सब खून जो मारा जा रहा है ये कहाँ मारा जा रहा है, पहले तू ये बता, पहले पहले तू अपनी जाहिलियत का अपनी जाहिलियत का सबूत पहले तू ये बता, ये सब खून कहाँ मारा जा रहा है।
तू इनके मरने पे, बच्चों के मरने पे तुझे अफ़सोस होगा क्या नहीं होगा, सिर्फ़ इतना बता। गालिब, ब- बच्चों के मरने पे तुझे अफ़सोस होगा क्या नहीं होगा?
मैं कह रहा हूँ कि ये सब खून जो हो रहा किस जंग में हो रहा और उस जंग में बच्चों को लाने की जरूरत क्या है, पहले तू मुझे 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 ये बता।
वो जाके तू ये का, पहले तो तू ये साबित करेगा, सुन, पहले तू ये साबित करेगा कि वो बच्चों को जो है जंग में लाया गया था, जंग में, ठीक है, ये तू साबित करेगा। उसके बाद तुझे ये जवाब देना है कि बच्चों के मरने पर तुझे अफ़सोस होगा क्या नहीं होगा।
अबे अगर तू जंग के मैदान में बच्चों को औरतों में लाया गया तो वो तो जाहिर सी बात है कि गेहूं के साथ घुन पीसेगा ही।
आप अगर
ये कोई
तो उस पे तेरे को अफ़सोस नहीं होगा?
गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है।
उनका है, पहले तो कसूर उनका है जो जो दुश्मन है वो वो दुश्मन वो वो अरे भाई जाहिल तो वो है जो जंग के मैदान में बच्चों को ले आए, वो कमीने वो लोग हैं जो बच्चों को जंग में लाया जाता है क्या, तुम ये बताओ।
नहीं। तो तो तुझे अफ़सोस नहीं होगा? एक मिनट एक मिनट गालिब गालिब गालिब, तो तुझे अफ़सोस नहीं होगा, राइट? तो तेरे को अफ़सोस नहीं होगा? अच्छा तो सुन गालिब, मैं तेरे साथ चलता हूँ थोड़े देर के लिए, क्योंकि मुझे तेरी मेंटालिटी अभी साढ़े चार हजार सात सौ लोग लोग जो देख रहे हैं, तेरी मेंटालिटी एक्सपोज करना और तेरे इस्लाम को एक्सपोज करना है। चल मैं थोड़े देर के लिए मान लेता हूँ कि वो निहायत ही, सुन ले, अभी सुन ले गालिब, सुन ले, तेरी बात से चल रहा हूँ।
अरे भाई ऐ- ऐसा है साहिल साहिल मियाँ साहिल मियाँ साहिल मियाँ, तू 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 वो ना, ना, नाजिया इलाही से बात कर और तू वो उनसे बात कर, अ, वो वो क्या नाम है जो समझे, वो वो ऐसे ऐ- ऐसे ही
अभी दिल की भड़ास निकाल ले। नहीं एक मिनट अमित, अमित रुको, उसको दिल की भड़ास निकालने दो क्योंकि मुझे उससे असल जवाब लेना है।
नहीं जीत सकता। तू मुसलमानों से जीत नहीं सकता है। तुम इस्लाम जो है परफेक्ट है, मुकम्मल है।
अच्छा चल गालिब, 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 गालिब,
इस्लाम में हर चीज जीने का एक सलीका दिया गया है और तेरे बकवास करने से, इस्लाम को कंडेम करने से इस्लाम कमजोर नहीं हो सकता।
ठीक है,
इस्लाम में दो सौ दो सौ करोड़ लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं और जो हाँ, ये जो तुम बच्चों वाली ये लेके आए हो ना, ये तो पहली बात तो पहली बात तो तू सब खून की बात जो कर रहा है वो सब खून की तू डिफिनेशन नहीं, तू सिर्फ डिफिनेशन नहीं जानता है सब खून के।
ठीक है चल। अबे रुकेगा, रुक जा। रुक जा। अरे मान लिया तेरे हिसाब से, रुक जा, मान लिया तेरे गालिब तेरे हिसाब से चल रहा हूँ, तेरे हिसाब से चल रहा हूँ, रुक जा।
हाँ बोल। हाँ मेरे हिसाब से चल। अब आया रास्ते पे, रास्ते पे आया लग रहा है।
चल, हाँ चल। हाँ चल, तेरे हिसाब से चलता हूँ। हाँ अब सुन, अब समझ जा, तेरे हिसाब से मैं चलता हूँ और मान लेता हूँ थोड़े देर के लिए कि वो निहायती बेगैरत बाप है जो अपने बीवी और बच्चों को जंग में लेके आया, ठीक है? और तुमने नाइट रेड किया उनपे, उनको पता नहीं है, और उसमें बच्चों को और औरतों को भी मार दिया, ठीक है? वो निहायत
लेकिन बिला इरादा, सुन सुन, अरे उसके साथ लिखा हुआ बिला इरादा, मारने की बिल्कुल नीयत नहीं थी।
हाँ, ठीक, नहीं हदीस में नहीं लिखा है, हदीस में नहीं है।
ये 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 जो जंग के मैदान में जो
तेरे को एक लाख का चैलेंज है, हदीस में बिला इरादा दिखा दे,
जी जी, अरे उन्वान जो बांधा है वो यही बांधा है, बिला इरादा तो बच्चों के मारे जाने के जवाब में।
बता। हाँ नहीं, हदीस उन्वान किसने बांधा? उस एक मिनट, उन्वान किसने बांधा?
सुनो, सब खून मारने में मुशरिकों के बच्चे भी, अरे अरे हदीस के अल्फाज सुन, हदीस के अल्फाज सुन।
उन्वान किसने बांधा? पहले उन्वान किसने बांधा वो बता।
मुस्लिम नहीं, अच्छा चल उन्वान छोड़ दे। आ, आ, तू तू हदीस हदीस का टेस्ट, तू हदीस का मतन जो है वो मैं मैं तुझे पढ़ पढ़ के बताता हूँ।
हाँ हदीस में बता बिला इरादा। उसमें बिला इरादा लिखा है, बिला इरादा लिखा है।
अना नसीबुन फिल बयाते मिन ज़रारील मुशरिकीन काला मिनहुम।
हाँ।
जी सुन एक बात, इसका तर्जुमा जो नीचे लिखा है, जो सामा से रवायत है कि फरमाते हैं कि मैंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, हमारे सब खून मारने में मुशरिकों के बच्चे भी मारे जाते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
अब सुन, मेरी पहले बात सुन लेना, पहले बात सुन लेना बेटे।
हाँ। बिला इरादा बता।
अरे हजरत जो सामा ने जो कहा है वह नहीं कहा कि हम बच्चे मारते हैं, उन्होंने कहा कि मारे जाते हैं, मारे जाते हैं, पैसिव वॉइस है, एक्टिव वॉइस नहीं है, पैसिव वॉइस है जी।
हाँ। नहीं, बिला इरादा किधर है?
मारे जाते हैं बच्चे, वो ये नहीं कह रहे हैं कि हम बच्चे को मारते हैं सब खून में।
अबे गधे, बिला इरादा किधर है उधर? बिला बिला इरादा किधर है?
अरे बिला इरादा पैसिव वॉइस में अब खुद सेंटेंस में है। हमारे सब खून में मुशरिकों के बच्चे भी मारे जाते हैं।
<laughs>
हजरत जोसामा ने ये इब्ने जोसामा इब्ने सुनो, इब्ने जोसामा ने ये नहीं कहा कि सब खून में हम बच्चों को मारते हैं, ये जुमला नहीं है।
हाँ, मारे जाते हैं, मारे जाते हैं। We kill इस, ये देख, ये देख, ये देख, ये देख, we kill the children of polytheists during the night raids.
नहीं नहीं नहीं, सुन पे जो मैं तर्जुमा कर रहा हूँ ना, उसी में इस्लाम वन का उर्दू तर्जुमा पढ़, मुझे उर्दू तर्जुमा पढ़ के बताओ इस्लाम वन का।
We kill the children of polytheists. We kill the, we kill the children of the polytheists.
ये तो देखिए ये तो तुम्हारा तर्जुमा है, ये तुम ये तुम्हारा तर्जुमा ये तुम्हारा तर्जुमा है।
मारे जाते हैं, मारे अबे गालिब अभी इतना बुरा टाइम सुनो, तुम लोगों की इतनी बुरी हालत हो गई है कि अब तुमको हमको ग्रामर भी सिखाना पड़ेगा।
जी जी, उन्होंने इब्ने उसामा ने इब्ने उसामा ने ये नहीं कहा कि हम मुशरिकीन मुशरिकों के बच्चे को मारते हैं, बल्कि मुशरिकीन के बच्चे मारे जाते हैं उस सब खून में।
मारे जाते हैं। प्रेज़ेंट टेंस में बात हो रही है। मारे जाते हैं। अबे तो मारे जाते हैं। सुन मैं तेरे को एक बात बोलता हूँ, मैं तेरे को एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ। तुम लोग इतने दिमागी अपंग है, मैं एक बात बोलता हूँ।
अरे भाई मैं तो दिमागी अगर हूँ, तुम तो अका, तुम तो गोबर भरा हुआ तुम्हारे दिमाग में अकल अकल से माउस हो तुम तुम सेंटेंस को नहीं समझ।
अबे समझ जा, सुन, सुन रे भाई, सुन सुन रे, सुन। सुन भाई।
कौन है ये लोग?
अबे सुन, मैं एक मिसाल देता
कहाँ से आते हैं ये?
अगर ये कहे कि हम जब नाकाबंदी लगाते हैं, तो बिना ड्राइविंग लाइसेंस जो गाड़ी चलाते हैं, वो पकड़े जाते हैं। अब बता के पकड़े जाते हैं क्या नहीं पकड़े जाते हैं?
अरे छोड़ उसका, तू नहीं कर, बल्कि तू जब हदीस में बात कर रहा है तो हदीस की बात कर, उसमें तर्क में आ। कहीं पे ये नहीं कहा गया है कि हम मारते हैं।
अच्छा चल।
वो कहते हैं कि भाई ऐसी कंडीशन में ऐसी कंडीशन ऐसी कंडीशन में बच्चे भी मरते हैं, बच्चे भी मर क्यों बच्चे को जंग।
चल तेरे साथ मैं और आगे चलता हूँ। सुन, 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 सुन। सुन, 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 तेरे साथ मैं वहाँ भी चलता हूँ। मुझे ये बता कि जो बच्चे मारे जाते हैं, उस पे तुझे अफ़सोस होगा या नहीं होगा?
अबे अफसोस का यहाँ सवाल नहीं है, यहाँ तो उस जंग की हालत का सवाल है।
अच्छा तेरे को अफ़सोस होगा या नहीं होगा अगर मारे जाएँगे तो?
पहली बात तो अच्छा सुन सुन ये बात बता, जंग में अगर तेरा मुखालिफ कोई मारा जाता है तो मरने का, कत्ल होने का अफसोस तुझको होता है या नहीं होता है कि एक जान गई है? तू पहले ये बता, ये बच, यहाँ बच्चे बच्चे की बात है।
नहीं। नहीं, दुश्मन के मरने पे नहीं, दुश्मन के मरने पे मुझे अफ़सोस नहीं होगा। हाँ, उसका अगर बच्चा मर रहा है, तो मुझे अफ़सोस होगा।
बच्चे को क्यों जंग में आया है? वो लड़ने के लिए आया, किस लिए आया है?
अ, अगर वो जंग पे आया या ना आया, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ दैट अगर वो मेरे हमले से उसका बच्चा मारा जा रहा है सुन अगर मेरे हमले से उसका बच्चा मारा जा रहा है, तो मुझे उसके बच्चे के मारे जाने पे अफ़सोस होगा 110% तुझे होगा या नहीं होगा सिर्फ़ इतना बता?
बच्चे बच्चे क्यों जब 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 जंग की हालत जा रही है, जब जंग की हालत चल रही है, जब मैं तुमसे सिर्फ एक क्वेश्चन करता हूँ कि जब जंग चल रही है तो जंग की मैदान, अरे भाई एक बात बता, सुनो, मैं एक चीज ये बात बता रहा हूँ कि जब जंग की हालत चल रही है तो मैदान जंग मैदान जंग में क्यों औरतों को और बच्चों को लाते हैं?
तुझे अफ़सोस होगा या नहीं होगा? तुझे अफ़सोस होगा या नहीं होगा? तुझे अफ़सोस
जब बच्चे आएंगे और औरतें आएंगी औरतें आएंगी।
वो बड़े ही निहायत सुन सुन, जितने लोग अच्छा एक काम करते हैं, चल इसका मैं और गेम बजाना है मुझे। 1 मिनट।
इसका गेम और बजाता हूँ मैं।
गेम तो तेरा बज रहा है जी साहिल, तेरा तेरा तू, तू अपने इमामुल इमामुल मुर्तदीन इमाम इमामुल मुर्तदीन को लेके आया इमामुल
जितने लोग जंग में अपनी अपनी औरतों और बच्चों को लेके जाते हैं, वो निहायत हरामी है। बोल, ये बोल जितने लोग जंग में अपनी औरतों और बच्चों को लेके जाते हैं वो निहायत हरामी है। बोल।
हाँ अपने बाप को बोला आदम सीकर को।
जितने लोग जंग में अपनी औरतों और बच्चों को लेके जाते हैं वो निहायत हरामी है। बोल।
ये तो तेरी जुबान है ना, मेरी जुबान थोड़ी है।
अरे तो तू क्या मानता है, लेके जाना चाहिए या नहीं लेके जाना चाहिए?
नहीं बिल्कुल नहीं। एक बात बताइए, हमारा हिंदुस्तान में हमारे फौजियों को
तो अबे हिंदुस्तान हिंदुस्तान की बात नहीं, सिर्फ इस्लाम की बात। मुझे सिर्फ ये बता कि तेरे नजदीक जंग में मुझे सिर्फ इतना बता कि तेरे नजदीक जो लोग औरतों और बच्चों को जंग में लेके जाते हैं, औरत या बच्चों को, या मैं औरत या बच्चे कर देता हूँ, वो निहायत हरामी है।
चाइना से जंग चल रही है तो बच्चों को लेके जा। ये तो तू बोल रहा है अपनी गंदी जुबान से।
अबे तो तू क्या बोल रहा है फिर, तेरे नजदीक क्या है, लेके जाना चाहिए या नहीं लेके जाना चाहिए?
अबे तू अपनी गंदी जुबान से जो चाहे बोले, उसमें मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। तू मेरे मुंह में थोड़ी डालेगा अल्फाज, मैं अपने अल्फाज मेरे मुंह में ठूसेगा।
अच्छा तो ये तो तेरे नजदीक क्या है, लेके लेके जाना तेरे नजदीक कैसा है गालिब, लेके जाना तेरे नजदीक कैसा है?
अबे अबे पहली बात तो देखिए कि तू डरा हुआ आदमी है, पहले अपनी शक्ल दिखाता था, आज अपनी शक्ल नहीं दिखा रहा है। एक डरा हुआ आदमी तू उससे क्या बहस करेगा? बिल में रह के बहस करते हो, सामने बात करो।
<laughs> अबे तेरे नजदीक जंग में कोई औरत या बच्चों को लेके जा रहा है, वो हरामी है या नहीं है?
मैं कह रहा हूँ कि तू अपने मुंह में अपना अप, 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 डाल ले अपने अल्फाज को, और, और अगर मुंह में अल्फाज नहीं है तो पिछवाड़े में डाल ले अपने अल्फाज को, मेरे मुंह में क्यों डाल रहा है भाई?
अरे तो तू बता दे कैसे। अच्छा, तो तेरे अल्फाज क्या है वो बता दे, चल तू जो बोलेगा वो लिखता हूँ, बोल। तू बोल।
जंग में बच्चों को औरतों को नहीं ले जाते हैं, अगर जाएंगे जंग में तो मुखालिफ मुखालिफ पार्टी मुखालिफ पार्टी जो है वो जंग में ठीक।
और जो लेके गया वो क्या है? गालिब, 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 जो लेके जाता है वो तेरे नजदीक क्या है?
अरे भाई लेके जाना ही नहीं चाहिए, वसूल के खिलाफ है।
अरे जो लेके जाता है वो क्या है?
अरे भाई वसूल के खिलाफ है।
वो उस, मतलब वो उ- उसूल के खिलाफ वर्जी कर रहा है, राइट?
जी बिल्कुल वसूल के खिलाफ वर्जी कर रहा है। और फिर अनजाने में तो कत्ल, अनजाने में कत्ल होने की बात है ना।
अच्छा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, रुक जा रुक जा रुक जा, आगे नहीं आगे नहीं आगे नहीं आगे नहीं, रुक जा रुक जा रुक जा।
अनजाने तू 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 इस्लाम को कंडेम करना चाहता है, मैं कहता हूँ कि अनजाने में जो
अबे हिट विकेट करके नहीं जाने का। तुमने कहा कि जो लोग जंग में औरतों या बच्चों को लेके जाते हैं वो उसूल के खिलाफ काम कर रहे हैं।
तुम्हें इंडियन पैनल कोड भी पता होगा कि
तूने ये कहा कि जो लोग औरतों को या बच्चों को जंग में लेके जाते हैं वो उसूलन गलत काम कर रहे हैं।
जी, जंग में बच्चों को नहीं लेके जाना चाहिए।
ये एग्री करते हो ना? तुमको पता है तुम्हारे रसूलुल्लाह जो है अपनी औरतों और सहाबा को जंग में लेके जाते थे?
औरतों को लेके जाते थे मरहम पट्टी के लिए, ठीक? ये तो होता ही है।
लेके जाते थे ना जंग में? Thank you, thank you, thank you.
तो फिर बिल्कुल।
मतलब तुम्हारे रसूल जो है वो उसूलन गलत काम कर रहे थे।
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। बिल्कुल नहीं।
अभी तू खुद कहा कि जो जंग में औरतों या बच्चों को लेके जाएगा वो उसूलन गलत काम कर रहा है, और तू अभी यहाँ पे अग्री भी कर रहा है तेरे रसूलुल्लाह औरतों को और बच्चों को लेके जाते थे, मतलब तेरे रसूलुल्लाह जो है वो उसूलन गलत काम कर रहे थे।
अरे भाई एक मर पर्पज़ से लेके जाते हैं ना, ये औरतों को जो जो तुम कह रहे हो बच्चों को मारे जाने की बात, मार ब, बच्चों को बच्चों को क्या बच्चों का क्या पर्पज़ है बच्चों को क्या पर्पज़ है?
अरे वाह भाई वाह, खत्म हो गया।
तुम मुझे मुझे बताओ। बच्चों वो औरतों सुन सुन अरे सुन औरतों के और, और।
अच्छा, औरतों को लेके जा सकते हैं। खत्म। <laughs> दोस्तों यहाँ पे ये साबित हो गया कि इसने जो आर्ग्यूमेंट बनाया था उस हिसाब से इसके रसूलुल्लाह खुद उसूलन गलत काम करते थे, औरतों को जंग में लेके जाते थे, औरतों को या बच्चों को। खत्म हो गया। अब दूसरे को मौका देंगे हम। हालांकि ये हर बात में फंसाई है। यहाँ पे ये ऊपर खुद कहा था नाइट रेड के बारे में भी कि सामने वाले को पता भी नहीं रहता है कि ऊपर हमला हो रहा है। वहां से भी अपनी बात से फिरा, उसके बाद फिर दूसरी बात पे आया, औरतों को नहीं लेके जा। मैं इसी वजह से ये वर्ड उससे निकलवाना चाह रहा था कि उसको निहायत हरामी बोल जो लेके जाता है। फिर मुझे देखना था कि ये अपने सहाबा और रसूल के बारे में क्या कह। चलिए अभी हम हाँ?
साहिल भाई ये लाइब्रेरियन है। ये लाइब्रेरियन है, लाइब्रेरी में क्या पढ़ता होगा?
हाँ, ये मालूम है मेरे को, ये पुराना purana Dangar है, ये मेरे को मालूम है।
हाँ, हाँ।